नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे करवा चौथ व्रत की, जो भारतीय संस्कृति और परंपराओं का एक महत्वपूर्ण त्योहार है। यह व्रत मुख्य रूप से विवाहित महिलाओं द्वारा अपने पति की लंबी उम्र और सुखी वैवाहिक जीवन की कामना के लिए रखा जाता है। इस दिन का धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व बहुत गहरा है और इसमें कई खूबसूरत रीति रिवाज जुड़े होते हैं। आइए इस वीडियो में जानते हैं करवा चौथ की महिमा, कथा और इसके पीछे छिपी आस्था की गहराई को। करवा चौथ का व्रत हिंदू धर्म में सुहागिन महिलाओं द्वारा अपने पति की लंबी आयु और सुख समृद्धि के लिए किया जाता है। महिलाएं दिन भर निर्जला व्रत रखती हैं और शाम को चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत समाप्त करती हैं। इस दौरान करवा चौथ की कथा सुनना धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि बिना कथा के व्रत अधूरा माना जाता है। करवा चौथ का व्रत हिंदू धर्म में सुहागिन महिलाओं द्वारा अपने पति की लंबी आयु और सुख समृद्धि के लिए किया जाता है। महिलाएं दिन भर निर्जला व्रत रखती हैं और शाम को चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत समाप्त करती हैं। इस दौरान करवा चौथ की कथा सुनना धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि बिना कथा के व्रत अधूरा माना जाता है। चौथ का व्रत कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है, जो आमतौर पर अक्टूबर या नवंबर के महीने में आती है। इस दिन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र और सुख समृद्धि के लिए पूरे दिन निर्जला व्रत रखती हैं और रात में चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत का समापन करती हैं। करवा चौथ मुख्य रूप से उत्तर भारत, खासकर उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और मध्य प्रदेश में अधिक प्रचलित है। करवा चौथ व्रत फिर से शुरू करने की विधि। एक, संकल्प लें। व्रत शुरू करने से पहले भगवान गणेश और करवा माता का ध्यान करते हुए इस व्रत को हर वर्ष पूरी श्रद्धा से करने का संकल्प लें। मन ही मन ईश्वर से प्रार्थना करें कि वह आपको इस व्रत को निभाने की शक्ति दे। व्रत का नियम पालन करें। करवा चौथ का व्रत निर्जला रखा जाता है, यानी दिन भर बिना पानी पिए और बिना भोजन किए व्रत रखा जाता है। यदि आपको स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी हो तो आप पानी या फलाहार लेकर भी व्रत कर सकती हैं।
तीन, पूरी विधि से पूजा करें। शाम को शुभ मुहूर्त में पूजा करें। सभी पूजन सामग्री एकत्रित करें और करवा चौथ की कथा सुनें। पूजा के समय करवा माता और भगवान गणेश का आह्वान करें और अपने पति की लंबी उम्र और सुख समृद्धि की कामना करें। चार, चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत तोड़े। व्रत का समापन वही होता है जैसा सामान्य रूप से होता है। चंद्रमा को अर्घ्य दें, फिर पति के हाथ से पानी या दूध पीकर व्रत खोलें। करवा चौथ सरगी करवा चौथ के दिन सुबह सूर्योदय से पहले दी जाती है, जो सास अपनी बहू को उपहार के रूप में देती है। सरगी का महत्व इस त्योहार में इसलिए होता है क्योंकि यह दिन भर के व्रत के लिए ऊर्जा और आशीर्वाद का प्रतीक होती है। सरगी में अक्सर फल, मिठाई, सूखे मेवे, पराठे, मठरी, मिठाई, नारियल, सेवैयां और दूध या जूस जैसे पौष्टिक खाद्य पदार्थ होते हैं। डॉट इसके अलावा सास अपनी बहू को कपड़े, आभूषण और सौभाग्य के प्रतीक कुछ अन्य उपहार भी देती है। सरगी का समय सूर्योदय से पहले होता है क्योंकि करवा चौथ का व्रत सूर्योदय से शुरू होकर चंद्रोदय तक निर्जला, बिना पानी पिए होता है और पोषण प्रदान करती है ताकि वह पूरे दिन बिना भोजन और पानी के रह सके। करवा चौथ की पूजा के लिए आवश्यक सामग्री को विशेष रूप से सजाया और व्यवस्थित किया जाता है। करवा चौथ पूजा सामग्री: एक करवा, मिट्टी या तांबे का लोटा, चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए दो थाली पूजा की थाली जिसमें सभी सामग्री रखी जाती है, तीन दीपक पूजा के दौरान जलाने के लिए, चार कुमकुम, हल्दी और चावल, अक्षत, तिलक और पूजा में उपयोग के लिए, पांच रोली और मोली धागा पूजा में बांधने और तिलक के लिए, छह मेहंदी और चूड़ियां सुहाग के प्रतीक, सात पानी से भरा हुआ कलश पूजा के दौरान उपयोग के लिए, आठ सिंदूर सुहाग का प्रतीक, नौ फल पूजा में भोग लगाने के लिए, दस मिठाई देवी को चढ़ाने और प्रसाद के लिए, ग्यारह नारियल एक महत्वपूर्ण पूजा सामग्री, बारह फूल और माला पूजा के लिए, तेरह धूप और अगरबत्ती पूजा में सुगंधित वातावरण के लिए, चौदह पानी का लोटा चंद्रमा को अर्घ्य देने के लिए, पंद्रह करवा माता की तस्वीर या मूर्ति पूजा के दौरान, सोलह पानी की छलनी छन्नी चंद्रमा को देखने के लिए, सत्रह सात अनाज पूजा में अर्पण के लिए, अठारह पान के पत्ते पूजा के अनुष्ठान में, उन्नीस दूध दही शहद पंचामृत बनाने के लिए, बीस खड़ी सुपारी विशेष पूजा सामग्री।
इक्कीस लाल कपड़ा करवा माता की पूजा के लिए इन सभी सामग्रियों का सही उपयोग करवा चौथ की पूजा को विधिपूर्वक पूरा करता है। यदि आपको करवा चौथ व्रत के दिन या उससे एक दो दिन पहले मासिक धर्म आ जाएं तो आप सरगी खाएं और बड़ों का आशीर्वाद लेकर व्रत शुरू करें। पूरे दिन निर्जला व्रत रहें। इस दिन आप सोलह श्रृंगार भी कर सकती हैं, लेकिन स्वयं पूजा नहीं करनी है। हालांकि आप दूर बैठकर किसी दूसरी महिला से व्रत की कथा सुन सकती हैं। इस दौरान मंदिर न जाएं और पूजा के किसी भी सामान का स्पर्श न करें। अगर आपके घर में कोई अन्य महिला नहीं है तो आप इस व्रत की पूजा में अपने पति की मदद ले सकती हैं, क्योंकि पति पत्नी को एक दूसरे का पूरक माना जाता है। रात में चांद को अर्घ्य देकर अपना व्रत खोल लें। करवा चौथ व्रत का समापन चंद्रमा को अर्घ्य देने और व्रत खोलने के अनुष्ठान के साथ होता है। समापन की पूरी प्रक्रिया इस प्रकार है। करवा चौथ व्रत का समापन विधि। एक चंद्र दर्शन। शाम को जब चंद्रमा उदित हो जाता है, महिलाएं पूजा की थाली सजाकर और उसमें दिया जलाकर तैयार होती हैं। थाली में दिया, चावल, सिंदूर, पानी का लोटा और छलनी रखी जाती है। दो चंद्रमा को अर्घ्य देना। महिलाएं पहले छलनी में से चंद्रमा को देखती हैं, फिर अपने पति को इसके बाद पानी से भरे लोटे से चंद्रमा को अर्घ्य जल अर्पित करती हैं। अर्घ्य अर्पित करते समय प्रार्थना की जाती है कि उनके पति की आयु लंबी हो और उनका दाम्पत्य जीवन सुखमय रहे। तीन पति के हाथ से पानी पीना। चंद्रमा को अर्घ्य देने के बाद पति अपनी पत्नी को पानी या दूध पिलाकर उनका व्रत खोलता है। डॉट फिर पत्नी पति के हाथ से मिठाई या खाना खाकर व्रत को पूरा करती है। चार सिंदूर और आशीर्वाद। इसके बाद महिलाएं अपने पति से आशीर्वाद लेती हैं और पति पत्नी को सिंदूर और उपहार प्रदान करता है। पांच भोजन ग्रहण। व्रत खोलने के बाद महिलाएं भोजन ग्रहण करती हैं। इस भोजन में सास द्वारा दिए गए भोजन का विशेष महत्व होता है। इस प्रकार करवा चौथ का व्रत पूर्ण होता है। अगर किसी कारणवश करवा चौथ का व्रत छूट जाए या किसी वर्ष इसे रखने में असमर्थ रहें तो अगले वर्ष से इसे फिर से शुरू किया जा सकता है।
करवा चौथ का व्रत आरंभ करने के लिए कोई विशेष अनुष्ठान या प्रक्रिया नहीं है, लेकिन कुछ लोग इसे शुभ और सही तरीके से पुनः आरंभ करने के लिए खास तैयारी करते हैं। यहाँ बताया गया है कि करवा चौथ का व्रत कैसे फिर से शुरू किया जा सकता है। करवा चौथ व्रत फिर से शुरू करने की विधि। एक संकल्प लें। व्रत शुरू करने से पहले भगवान गणेश और करवा माता का ध्यान करते हुए इस व्रत को हर वर्ष पूरी श्रद्धा से करने का संकल्प लें। मन ही मन ईश्वर से प्रार्थना करें कि वह आपको इस व्रत को निभाने की शक्ति दें। दो व्रत का नियम पालन करें। करवा चौथ का व्रत निर्जला रखा जाता है, यानी दिन भर बिना पानी पिए और बिना भोजन किए व्रत रखा जाता है। यदि आपको स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी हो तो आप पानी या फलाहार लेकर भी व्रत कर सकती हैं। डॉट तीन पूरी विधि से पूजा करें। शाम को शुभ मुहूर्त में पूजा करें। सभी पूजन सामग्री एकत्रित करें और करवा चौथ की कथा सुनें। पूजा के समय करवा माता और भगवान गणेश का आह्वान करें और अपने पति की लंबी उम्र और सुख समृद्धि की कामना करें। डॉट चार चंद्रमा को अर्घ्य देकर व्रत तोड़े। व्रत का समापन वही होता है जैसा सामान्य रूप से होता है। चंद्रमा को अर्घ्य दें, फिर पति के हाथ से पानी या दूध पीकर व्रत खोले। डॉट विशेष बात, करवा चौथ व्रत के लिए जरूरी है कि इसे पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ किया जाए। अगर यह किसी कारणवश छूट गया हो तो इसे अगले वर्ष पूरी श्रद्धा से पुनः आरंभ किया जा सकता है। करवा चौथ व्रत की कई पौराणिक कथाएं हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख इस प्रकार हैं। कथाओं में वीरवती, करवा और महाभारत से जुड़ी पौराणिक कथा को प्रमुखता से सुना और सुनाया जाता है। इन कथाओं का धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व है, जो सदियों से इस व्रत की परंपरा को जीवित रखे हुए हैं। वीरवती की कथा। वीरवती एक सुंदर रानी थी जो अपने भाइयों की इकलौती बहन थी। उसने अपने पहले करवा चौथ का व्रत रखा। पूरे दिन निर्जला व्रत रखने के बाद वह शाम को भूख प्यास से व्याकुल हो गई। उसके भाइयों को उसकी हालत देखकर दुख हुआ और उन्होंने चांद निकलने से पहले ही पेड़ पर एक दीपक जलाकर उसकी छाया दिखाई, ताकि वीरवती उसे चांद समझकर व्रत तोड़ सके। जैसे ही उसने व्रत तोड़ा, उसे खबर मिली कि उसका पति मृत्युशैया पर है।
वह व्याकुल होकर भगवान से प्रार्थना करने लगी। उसकी सच्ची भक्ति और समर्पण से प्रसन्न होकर यमराज ने उसके पति को जीवनदान दिया और तब से करवा चौथ का व्रत सुहागिनों के लिए शुभ माना जाता है। दो करवा की कथा। करवा एक पतिव्रता स्त्री थी जिसका पति एक दिन नदी में स्नान करते समय मगरमच्छ द्वारा पकड़ा गया। करवा ने तुरंत धागे से मगरमच्छ को बांध दिया और यमराज से उसे मृत्यु दंड देने की प्रार्थना की। यमराज ने करवा की भक्ति और समर्पण को देखकर मगरमच्छ को मृत्युदंड दिया और करवा के पति को जीवनदान दिया। तभी से करवा चौथ पर करवा की पूजा की जाती है। डॉट तीन महाभारत से जुड़ी कथा। महाभारत में भी करवा चौथ का महत्व वर्णित है। जब अर्जुन तपस्या करने नीलगिरी पर्वत पर गए थे, तब द्रौपदी को कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। उसने श्री कृष्ण से मदद की गुहार लगाई। श्री कृष्ण ने उसे करवा चौथ का व्रत करने का परामर्श दिया। इस व्रत को करने से द्रौपदी की सभी समस्याएं दूर हो गईं और अर्जुन सकुशल घर लौट आए। इन कथाओं का सुनना और उन पर विश्वास करना करवा चौथ व्रत का महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। इससे व्रत को पूर्णता मिलती है और व्रती का विश्वास और भी मजबूत होता है। दोस्तों, ये थी करवा चौथ व्रत की कथा। अब हम जानते हैं कि ऐसी कौन सी आठ गलती है जो हमें करवा चौथ व्रत के दौरान नहीं करनी चाहिए। करवा चौथ के दिन कुछ परंपरागत मान्यताएं और धार्मिक नियम होते हैं जिनका पालन करने से व्रत को सफल और शुभ माना जाता है। यहाँ आठ ऐसी गलतियां हैं जो करवा चौथ के दिन नहीं करनी चाहिए। एक, व्रत में पानी या अन्न का सेवन। करवा चौथ का व्रत निर्जला होता है, यानी बिना पानी और भोजन के व्रत के दौरान गलती से भी कुछ खा या पी लेना अशुभ माना जाता है। दो, श्रृंगार न करना। करवा चौथ पर महिलाएं पूर्ण श्रृंगार करती हैं। बिना श्रृंगार के व्रत करना या पूजा करना व्रत को अधूरा माना जा सकता है। तीन, नकारात्मक सोच और झगड़ा। करवा चौथ का व्रत पति पत्नी के प्रेम और सुखी वैवाहिक जीवन के लिए रखा जाता है। इस दिन झगड़ा करना या नकारात्मक सोच रखना व्रत की पवित्रता को भंग कर सकता है। चार, सूर्यास्त से पहले व्रत तोड़ना। करवा चौथ का व्रत चांद के दर्शन के बाद ही तोड़ा जाता है।
चंद्रमा के दर्शन से पहले भोजन या जल ग्रहण करना अशुभ माना जाता है। पाँच सफ़ेद या काले रंग के कपड़े पहनना। करवा चौथ के दिन सफ़ेद या काले रंग के कपड़े पहनने से बचना चाहिए। लाल, पीले या अन्य शुभ रंगों का चुनाव करना उचित होता है। छह पूजा सामग्री में कमी। करवा चौथ की पूजा में करवा, दीपक, चावल, हल्दी, कुमकुम आदि की पूर्णता का ध्यान रखना चाहिए। पूजा सामग्री में किसी भी प्रकार की कमी पूजा के फल को प्रभावित कर सकती है। सात पति की लंबी आयु की प्रार्थना न करना। करवा चौथ का व्रत विशेष रूप से पति की लंबी उम्र और स्वास्थ्य के लिए रखा जाता है, इसलिए पूजा के दौरान इस प्रार्थना को जरूर शामिल करें। आठ असत्य बोलना। इस दिन व्रत रखने वाली महिला को असत्य बोलने से बचना चाहिए। व्रत के दौरान झूठ बोलना व्रत के प्रभाव को कम कर सकता है। इन बातों का ध्यान रखकर करवा चौथ का व्रत शुद्ध और पवित्र रूप से पूर्ण किया जा सकता है।